अगर किसी ने फोनाइटिक सी विडियो नहीं देखी और वह देखना चाहता है और इंटर्स्टिटीग सो समझने में तो उपर जो ऑई-काड शो हो रहा है या लिंक जो वीडियो का दिये जा रहा है विडियो के अंदे शो और उसके क्लिक कर सकते हैं और फोनाइटिक्स चीज़ है, फॉनलोजी जो है, असल में एक sub branch of linguistic है, यह इसको सब field of linguistic भी कहते हैं, कि जिसके अंदर हम human की जो speech sounds हैं, उनको उस system को study करते हैं, for example, इसको हम कहते हैं, कि human की speech sounds है, वो organized system में एक language बना देती हैं, और उस language की study को phonology कहते हैं अब इसके अंदर human की produce की हुई हर sound की study को नहीं करते सिर्फ वो sound की study करते हैं जो एक language या particular system को represent करती हो for example जैसे कि मैं आप से उर्दू में बात करी हूँ तो उर्दू की language का एक पूरा system की study है उसको phonology कहते हैं इसी तरह जो इंग्लिश में बात कर रहा होगा इंग्लिश की पूरी study को phonology कहेंगे और phonetics जो है वो हर तरहां की आवाज जो human produce करता है चाहे वो एक language का system हो नहों वो इसको study करता है for example sound of point ये कोई भी अब किसी भी language की कोई भी किसी चीज को represent नहीं करती ये एक purpose को शो करता है एक चीज को represent करता है इसके अंदर जो sounds या phonemes यूज किये गए हैं वो एक system को एक system से लिए गए है और एक organized branch से लिए गए हैं उमीद है कि आपको इसका difference समझ आ गया होगा अब इसकी अगर phonology की definition जो book में यूज कर रही हूं वो है अभी मैं आपके description में डाल दूँगी कि मुझे नाम याद नहीं है तो phonology की जो phonology is the branch of linguistic which studies the sound system of language organized system एक specific system specific rule और set से बना हुआ जो system होता है जिसको हम language कहते हैं उसकी study को phonology कहते हैं इसका मतलब यह है phonetics हर तरह की sound को study करता है हर इंसान से related जो भी sound हो गई लेकिन इंसान से related जो sound सर्फ language में यूज होते है वो phonology की study है जो लोग phonology को study करते हैं उनको phonologist कहते हैं और phonologist जो है वो human speech sound structure को analyze करते हैं बारे में चीज़े देखते हैं और इससे जो भी related चीज़ों उसको देखते हैं अब phonology के अंदर एक term है phoneme phoneme smallest units of sound है for example English के अंदर जितने भी alphabet हैं A B C D से लेकर Z तक वो तमाम के तमाम phonemes है और English की जितने अबने भी alphabet हैं वो 44 phoneme बनाते हैं जो इस तरह group day के 20 जो है वोवल्स है और 24 consonant sounds है यह के इनके consonant P B A E I O U के इलावा जितने भी alphabet हैं English की language में उन्हें consonant कहते हैं और वो 24 तरह की sounds बनाते हैं और A E I O U जो है वो 20 तरह की sounds बनाती हैं जो हम phonology के अंदर यह phonology के अंदर study करते हैं इसके इलावा phonemes के इलावा इलाव फून्स भी होते हैं इलाव फून्स के कौन होते हैं वो जिनके साथ H की sound साथ आ रही हो फॉर एज़ेंपल T और H को मिलाएं तो थौ आ रहा होता है इसी दरहा अगर हम phon बोले हैं तो उसके अंदर P और H को मिलाके फौ की जो sound है वो एलाव फून्स के अंदर आती है अब syllable क्या होते हैं जब एक और एक से ज़्यादा फूनी में खटे हो जाते हैं तो syllable बन जाते हैं Unkindness इसके अंदर Un की दफ़ा आपकी एक दफ़ा जबान हिलती है काइंड की दफ़ा दूसरी हिलती है और Ness की दफ़ा तीसरी दफ़ा हिलती है तो इसके अंदर तीन सेलेबल मौजूद हैं इसका फर्मूला भी दिया हुआ है वो पिस्टरी वीडियो में मैंने आपको समझ और लिखी हुई कनवरसेशन को यह लिख यह एसे को भी कहा जा सकता है जो सेंटेंस से बड़ा जब तीन चार संटेंस को मिला दिया जाए तो इसको बन जाता है असान लेंग्विज में अगर समझाये जाए तो संटेंस उपर वाला लेवल जो आफ टेक्स जो होता है वह ड दिप तॉंग की एक लएक लिख लएक तो उसको डिप तॉंग कहते हैं और टीन वावल की साउड आरही है अई एलफॉंज को यह जो अपको पर बता हैं पहत इंपॉर्टन चीज जो अकसर आपका इंटरनेट पे मिलती है यह पोनॉलॉजी यह फोनॉलोजी की दो तरहां क कि तीर टाइपस होती है दो ब्रांचीज हैं दो फ्लेड़ एक सग्मेंटि और अच्छो सबस्क्राइब करने नहीं चीजे अच्छानगा च्छीज सब्सक्राइब करता है चीज कर दीर श्रीन कर दो अगया उपर जितने बिदम और इंटोनेशन हो गया इसके इलावा एसेमि जो दूसरी में मिक्स हो रही होती है बोलते हुए उसको भी यह स्टडी करती है जैसे कि बात करते हुए कोई आवाज नीची और कोई उची इंटोनेशन को स्टडी करती है यह सारी चीजें जो है सूपर सेग्मेंटल फॉनलोजी में आता है अगर आपको इसकी डेफिनेशन आराम से समझा गई है तो आपको इसके डिफरेंस भी समझा गया होगा फॉनलोजी यह फॉनलोजी जो है वह आप देख सकते हैं कि अगर लेंग्विस्टिक्स के हम लेंग्विज को समझने के हरार्की बनाएं तो सबसे पहले फॉनेटिक्स आता है मतलब स्टडी ओफॉनी सेग्मेंटिक्स और प्रेग्मेटिक्स यह निकि आखिर में डिस्कॉर्स आजाता है इन टॉपिक्स पर भी हम बात करेंगे लेकिन फॉनेटिक्स की वीडियो मैं अल्रेडी बना चुकी हूँ आप उसको सुन सकते हैं आज फॉनॉलोजी की बारी है अब अगर हम इनका डि प्रेडियोश ना के अगर हम बारी है किस तरह और वावास पैदा कर रहे हैं उस पर देयान देती है और फॉनॉलोजी की दो ब्रांची है सेग्मेंटल और सूपरसेग्मेंटल इसके इलावा फॉनेटिक्स की दीन ब्रांचीस है आर्टिकुली अक्वेशिटिक और हίке ही हाव सांडिस इसके इलावह फॉनेलाजी जो मेर्फ लॉजिट के लिए बॉर्ट सैंटांट जब पर निगे हैं इनसां करता है और फॉनेटिक्सby बेस्काथ can कि अगर है तुक्छ इंसके इलाव सबूंख के समी यह इस इस या यह ए एक वक्त में उर्दू को स्टड़ी के अगर बऊंटू को स्टूच्ट्प कर रहे हैं कि फनेटिक्स तमाम इनसान की निकलने वाली हर तहाँ की जबान को स्टड़ी करते हैं में अधा फोनेटिक्स बहुत ज़ाद है फोनोलोजी जो है वह स्पिसिफिक एरिया पर आजाती है एक बुक से लिया गया है फंक्षिनल फॉर्म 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 लिंविस्टिक मेरे खाल से बुक का नाम है और यह पीडिया आपको आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल पसंद आती है तो प्लीज इस वीडियो का लाइक कर दें और अगली वीडियो का डॉबेगी इंशाला मॉर्फॉलोजी होगा अब अगली वीडियो तक के लिए अपना ख्यार रखें अल्लाहाफेस प्लीज उल्ड़ाशन वीडियो तक के लिए झालाहफेस।